एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम खेल से संबंधित 40 अति महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोई भी एग्जाम हो, कोई भी परीक्षा हो, उसमें खेल से संबंधित 3 से 4 प्रश्न अवश्य पूछा जाता है। इसलिए आज हम इस वीडियो में 40 अति महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो खेल से संबंधित है। फ्रेंड्स, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने कमेंट करके आपसे कोई प्रश्न पूछा था जिसका जवाब में आप लोग में कंफ्यूजन है। तो देखिए, जो एनसीईआरटी के बुक है उसमें यह बात लिखी हुई है। प्रश्न आपका था कि भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुआ था, डेट के साथ पूछा था। तो किन्होंने 8 अगस्त बोला था, किन्होंने 9 अगस्त बताया था। तो ठीक है, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए, इसमें जो एनसीईआरटी की बुक में यही बात लिखी हुई है कि 8 अगस्त 1942 को अखिल भारतीय कांग्रेस की बैठक मुंबई के गवालिया टैंक मैदान में हुई और भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव को मंजूरी मिली। ठीक है, जो भारत छोड़ो आंदोलन था उसके प्रस्ताव को मंजूरी कब मिली, तो 8 अगस्त को मिली। इस प्रस्ताव में यह घोषणा की गई, किया गया था कि भारत में ब्रिटिश शासन की तत्काल समाप्ति भारत में स्वतंत्रता तथा लोकतंत्र की स्थापना के लिए अत्यंत आवश्यक हो गई है। ठीक है, आगे देखिए, आगे लिखा हुआ है कि भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, इसे आप जरूर याद रखिएगा। इस आंदोलन का लक्ष्य भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को समाप्त करना था। यह आंदोलन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान काकोरी कांड के ठीक 17 साल बाद 9 अगस्त 1942 को गांधी जी के आह्वान पर पूरे देश में एक साथ प्रारंभ हुआ था। ठीक है, तब समझ गए होंगे कि जब गांधी जी आह्वान किए थे तब 9 अगस्त और 9 अगस्त 1942 को पूरे देश में एक साथ से हुआ था। लेकिन इसका मंजूरी कब मिला था, तो आठ, 8 अगस्त को मंजूरी मिला था। तो फ्रेंड्स देखिए, ऑप्शन में जो आंसर सही देता है आपको 9 अगस्त से देता है, क्योंकि पूरे देश में 9 अगस्त में एक साथ शुरू हुआ था। लेकिन अगर आपको ऑप्शन में 9 अगस्त नहीं दिया हुआ रहेगा तो 8 अगस्त मारिएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। बुक में मैं देखा हूँ, इसमें 4 ऑप्शन दिया हुआ है, उसमें इसका सही आंसर आपको 9 अगस्त बता रहा है। तो आप मेरे ख्याल से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि 8 अगस्त 1942 को प्रस्ताव को मंजूरी मिली थी, लेकिन गांधी जी के आह्वान पर नौ अगस्त, 9 अगस्त 1942 को पूरे देश में एक साथ शुरू हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, तो कॉन्सेप्ट आप लोग का क्लियर हो गया। एक प्रश्न और पूछा था कि लाहौर का अधिवेशन कब हुआ था, तो सभी ने सही जवाब बताए थे। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर अधिवेशन हुआ था। चलिए तो अब देखते हैं खेल से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए फ्रेंड्स, तो इस वीडियो का पहला प्रश्न देखते हैं, खेल से संबंधित है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए, इस तरह का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है कि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 में कहां आयोजित किया जाएगा। तो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 में कहां आयोजित किया जाएगा, तो टोक्यो। टोक्यो कहां पड़ता है, जापान में। तो एक आपको ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल के बारे में पूछा जाएगा और दूसरा है जो शीतकालीन। तो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 टोक्यो जापान में होगा। प्रश्न नंबर 2 को देखें कि दो हजार में शीतकालीन ओलंपिक खेल जो चौबीसवां होगा का आयोजन किस स्थान पर किया जाएगा? तो शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 में कहाँ होगा? तो बीजिंग यानी चीन में होगा। ठीक है, बीजिंग कहाँ पड़ता है? चीन में। चलिए तो आपका ये क्लियर हो गया। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 कहाँ होगा? Tokyo Japan. उसी तरह से शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 में कहाँ होगा? तो बीजिंग चीन में। अब देखिए प्रश्न नंबर तीन, देखिए आप इसे तीनों याद रखें। अगर पूछा जाए बत्तीसवां ओलंपिक खेल का आयोजन 2020 में कहाँ किया जाएगा? तो टोक्यो जापान में होगा। उसी तरह तैंतीसवां ओलंपिक खेल का आयोजन क्या का आयोजन किया जाएगा? तो 2024 पेरिस में होगा। ये सभी प्रस्तावित है। उसी तरह से पांचवा नंबर पर चौंतीसवां ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होगा? 2028 में, तो लॉस एंजल्स अमेरिका में होगा। चार चार वर्ष के अंतराल पर होता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। बत्तीसवां 2020 कहाँ होगा? Tokyo Japan. तैंतीसवां ओलंपिक खेल का आयोजन पेरिस फ्रांस, और चौंतीसवां ओलंपिक खेल का आयोजन लॉस एंजल्स जो कहाँ पड़ता है? अमेरिका में। चलिए प्रश्न नंबर छह को देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि तेरहवां विश्व कप क्रिकेट का आयोजन कब तथा कहाँ किया जाएगा? ठीक है, तो बारहवां तो उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में हो गया है, ठीक है, चार साल पर होता है। तो तेरहवां जो विश्व क्रिकेट कप होगा वो कब होगा? 2023 में। कहाँ होगा? इसका मेजबानी भारत करेगा, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर सात को देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 2018 में कहाँ हुआ था? ठीक है, जो हुआ था 2018 में राष्ट्रमंडल खेल वो कहीं में थे? इक्कीसवें थे। वो कहाँ हुआ था? तो गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड में, जो कहाँ पड़ता है आपका? ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। अगला प्रश्न को देखिए, प्रश्न नंबर आठ को देखिए कि बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? देखिए प्रस्तावित है। तो अभी हमने देखा कि इक्कीसवां राष्ट्रमंडल खेल 2018 में कहाँ हुआ था? तो गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड जो ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। और जो बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बाईसवां बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 की मेजबानी यानी कौन सा शहर करे, यानी कहाँ होगा? तो देखिए कहाँ होगा? बर्गिंग बर बर्मिंघम, ठीक है, बर्मिंघम जो कहाँ पड़ता है? इंग्लैंड में है, याद रखिएगा। बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कहाँ होगा? तो बर्मिंग बर्मिंघम इंग्लैंड में होगा। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखते हैं कि ओलंपिक चिन्ह, देखिए इस तरह का भी प्रश्न पूछा है, ओलंपिक चिन्ह में कितने वृत्त या गोले होते हैं? तो जो ओलंपिक चिन्ह होते हैं उसमें कितने वृत्त या गोले होते हैं? तो पांच गोले होते हैं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर कि ओलंपिक ध्वज पर अंकित पांच छल्ले किसके प्रतीक है? जो ओलंपिक ध्वज है उसमें पांच छल्ला वो किसका प्रतीक है? तो ये पांच महाद्वीपों का प्रतीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह को देखें, दो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों के मध्य कितने वर्ष का अंतर होता है? तभी ने बताया कि ओलंपिक खेल जो कितने वर्ष के अंतराल पे होता है? चार वर्ष के अंतराल पे होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि ओलंपिक ध्वज पर चित्रित हरा वलय किस महाद्वीप को प्रदर्शित करता है? तो जो ओलंपिक ध्वज है उस पर जो हरा वलय है वो ऑस्ट्रेलिया को प्रतीक करता है।
अगला प्रश्न को देखते हैं कि ओलंपिक ध्वज पर अंकित चित्र आपस में जुड़े पांच विभिन्न रंगों छल्लों में कौन सा रंग अफ्रीका महाद्वीप को प्रदर्शित करता है? तो काला। अगर जो हरा कहेगा तो किसको प्रदर्शित करता है? ऑस्ट्रेलिया को। और काला कहे तो काला अगर रंग है तो किसका करता है? तो अफ्रीका महाद्वीप को पर, प्रदर्शित करता है। ठीक है, समझ गए। प्रश्न नंबर चौदह को देखिए कि फ्रेंच, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स, कि फ्रेंच ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 का महिला एकल खिताब किसने जीता? देखिए जरूर पूछा जाता है। तो फ्रेंच ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 का महिला एकल खिताब किसने जीता? एशले बार्टी ने जीता। किसने जीता? एशले बार्टी ने। तो ये आपका हो गया महिला एकल का। उसी तरह से आपसे इसे पूछा जा सकता है कि फ्रेंच ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो महिला तो आपने देख लिया एशले बार्टी। अगर जो पुरुष में पूछे तो राफेल नाडाल। ठीक है, नाम सुनेंगे, काफी फेमस नाम है। तो फ्रेंच ओपन में पुरुष एकल में राफेल नाडाल। उसी तरह से आपको देखिए तीनों इंपॉर्टेंट है, चारों। ठीक है, अगला है आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 पुरुष एकल खिताब किसने जीता? ठीक है, तो Australia open tennis, Australian open open tennis प्रतियोगिता जो हुआ 2019 में हुआ था उसका पुरुष एकल के बारे में पूछ रहा है। तो ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 का पुरुष एकल किसने जीता था? तो नोवाक जोकोविच। किसे? नोवाक जोकोविच। नाम थोड़ा टेढ़ा है पर इसे जरूर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हो गया आपका। अब अगला देखते हैं कि पुरुष का तो देख लिए, अब पूछा जा सकता है कि ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस प्रतियोगिता में महिला एकल खिताब किसने जीता? तो पुरुष कौन था? नोवाक जोकोविच। जबकि महिला कौन था? ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस प्रतियोगिता में महिला एकल खिताब किसने जीता था? तो नाओमी ओसाका। ठीक है, ओसाका ये कहाँ की थी? जापान की थी। ठीक है, इसी तरह से पता चल रहा है ओसाका कहाँ पर था? जापान में। तो नाओमी ओसाका। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस प्रतियोगिता 2019 का महिला एकल का किसने जीता? नाओमी ओसाका। चलिए प्रश्न नंबर 18 को देखते हैं। आपका प्रश्न नंबर 18 की विंबलडन ओपन टेनिस 2019 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? तो पुरुष में पूछे तो देखिए वही हो जाएगा नोवाक जोकोविच। ठीक है, अभी हमने देखा था कि आपको ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी पुरुष एकल में नोवाक जोकोविच जीता था और जो विंबलडन में हुआ था उसमें भी ये पुरुष वाला में यही जीता था, कौन? नोवाक जोकोविच। अगला प्रश्न देखते हैं कि विंबलडन ओपन टेनिस 2019 का महिला एकल खिताब किसने जीता? तो किसने जीता था? सिमोन हालेप ने। किसने? सिमोन हालेप ने। चलिए प्रश्न नंबर 20 को देखते हैं। अमेरिकी ओपन टेनिस का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? ठीक है, तो अमेरिकी ओपन टेनिस, अमेरिकी ओपन टेनिस 2019 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता? तो राफेल नाडाल ने जीता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और राफेल नाडाल इसके पहले भी हम देख चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर 19 नंबर तो देख लिए थे। अब देखिए राफेल नाडाल कहाँ था?
देखिए आपका जो फ्रेंच ओपन टेनिस था उसका भी पुरुष एकल खिताब किसने जीता था? तो राफेल नाडाल ने। और देखो आपको जो अमेरिकी है, अमे-, अमेरिकी ओपन टेनिस 2019 का इस जब पुरुष एकल खिताब भी राफेल नाडाल ने जीता था। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, तो ये सभी इंपॉर्टेंट था, सबको याद जरूर कर लीजिएगा। देखिए इसमें यहाँ पर नोट्स में कुछ लिखा हुआ है, इसे भी याद रखिएगा कि अगर जो आपसे पूछा जाए कि अमेरिकी ओपन टेनिस 2019 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता था, तो राफेल नडाल। और अगर इसमें महिला के बारे में पूछा जाए तो देखिए यहाँ पर याद रखिएगा कि अमेरिकी ओपन टेनिस 2019 का महिला एकल खिताब किसने जीता, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बियांका एंड्रिस्कू। कौन है? बियांका एंड्रेस्कू। ठीक है, नाम थोड़ा टेढ़ा है। चलिए अब देखते हैं आगे। अगला प्रश्न आपका है कि क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के फाइनल में इंग्लैंड ने किसे हराकर पहली बार विश्व कप जीता था? तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड को। ठीक है, जो 2019 में क्रिकेट का जो विश्व वर्ल्ड कप हुआ था, वर्ल्ड कप हुआ था उसमें कौन जीता था? सभी मेरे ख्याल से जानते होंगे, इंग्लैंड ने जीता था। किसको हराया था? न्यूजीलैंड को। आपको कंफ्यूज करने के लिए वेस्ट इंडीज भी दिया रहेगा, इसी दोनों में कंफ्यूजन होता है। इसको ट्रिक से आप याद कर सकते हैं, क्योंकि पहली बार ये भी फाइनल में जीतने वाला था, न्यू था, नया था, और इंग्लैंड भी नया था। ठीक है, तब याद रखिएगा कि इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराया था। यानी किसको हराया था? न्यूजीलैंड, क्योंकि न्यू मतलब होता है नया, और ये पहली बार अगर ये जीता तो ये भी पहली बार जीता, और इंग्लैंड भी जीता है तो पहली बार जीता है। तो इस तरह से कुछ ट्रिक बैठा लीजिएगा। तो किसे हराया था, इस तरह से पूछा जा सकता है कि क्रिकेट, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के उपविजेता टीम का नाम बताइए, तो न्यूजीलैंड। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न नंबर 22 को देखिए। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 के पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? अपना भारत के रोहित शर्मा। कितना बनाए थे? 648 रन बनाए थे। चलिए प्रश्न नंबर 23 को देखते हैं कि बारहवां आईपीएल दो हज़ार आईपीएल 2019 टूर्नामेंट में कुल कितने टीमों ने भाग ली थी? जो आईपीएल मैच हुआ था 2019 में वो कैमा था? तो बारहवां मैच, बारहवां संस्करण था। याद रखिएगा कैमा था, बारह, बारहवां संस्करण। अगला होगा जो तेरहवां होगा। इसमें टोटल कितने टीमें ने भाग ली थी? तो 8 टीमें। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक आईपीएल जीतने वाली टीम का नाम क्या है? तो मुंबई इंडियंस है जो सबसे ज़्यादा बार जीता है। कितनी बार? 4 बार जीता है। ठीक है, अगला देखिए प्रश्न, वही, वही प्रश्न है कि आईपीएल टूर्नामेंट 2019 के फाइनल मैच में मुंबई ने किसे हराया था? ये भी याद रखिए, चेन्नई सुपर किंग्स को हराकर कितनी बार खिताब जीता? तो ये चौथी बार इसका था। ठीक है, यानी सबसे ज़्यादा किसने जीता है? मुंबई जीता है। और कितने बार जीता है? तो 4 बार जीता है। तो याद रखिएगा कि आईपीएल टूर्नामेंट 2019 के फाइनल मैच में मुंबई ने चेन्नई सुपर किंग को हराकर चौथी बार खिताब पे कब्जा किया था। प्रश्न नंबर 26 को देखें कि आईपीएल 2019 में सर्वाधिक तेज अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी का नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कौन है? हार्दिक पांड्या है। मात्र 17 गेंदों पे इन्होंने 50 रन बनाए थे। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत विश्व कप क्रिकेट का पहली बार चैंपियन कब बना था? कब बना था? तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भारत पहली बार वर्ल्ड चैंपियन बना था।
प्रश्न नंबर है, भारत के प्रथम टेस्ट क्रिकेट कप्तान कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है। तो सी के नायडू थे। कौन थे? सी के नायडू, जो भारत के प्रथम टेस्ट क्रिकेट कप्तान थे, सी के नायडू। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस को देखते हैं। ये प्रथम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच कब खेला गया था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो प्रथम एक दिवसीय पूछा जा रहा है तो उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। इस तरह से याद रखिए, एक दिवसीय इकहत्तर, एक दिवसीय इकहत्तर, ट्रिक बैठ जाता है। तो प्रथम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच कब खेला गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में खेला गया था। प्रश्न नंबर तीस को देखिए, विश्व कप फुटबॉल का सर्वाधिक बार विजेता होने का गौरव किस देश को प्राप्त है? देखिए तो विश्व कप जो फुटबॉल टूर्नामेंट होता है वो सबसे ज़्यादा बार कौन जीता है? तो ब्राजील ने जीता है। प्रश्न नंबर इकतीस को देखें, विश्व कप फुटबॉल का प्रथम विजेता देश कौन है? यानी पहली बार कौन जीता था? तो उरुग्वे जीता था। और सबसे ज़्यादा बार कौन जीता है? तो ब्राजील जीता है। अगला <clears throat> प्रश्न को देखते हैं कि दो बार एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली प्रथम महिला पर्वतरोही कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो संतोष यादव है, ठीक है। संतोष यादव नाम से लग रहा है संतोष यादव, लेकिन ये महिला हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं कि एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली प्रथम सबसे कम उम्र की महिला कौन है? तो डिक्की डोलमा है। कौन है? डिक्की डोलमा है। प्रश्न नंबर चौंतीस देखिए, पूछा जाता है बटरफ्लाई शब्द किस खेल से संबंधित है? तो तैराकी से है। देखिए इस तरह ट्रिक से याद रखिए, तितली उड़ता है तो तितली उड़ती है तो देखिए दोनों पंख को चलाती है, जिस तरह से हम लोग तैरते हैं, ठीक है। तो बटरफ्लाई यानी तैराकी से है, तो इस तरह से याद रखें। प्रश्न नंबर पैंतीस को देखिए, क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? देखिए ये भी कभी-कभी पूछा जाता है एग्जाम में। तो गज में बाईस गज होता है और मीटर में बीस पॉइंट ग्यारह मीटर होता है, ठीक है, बीस पॉइंट वन वन मीटर होता है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? बाईस गज या बीस पॉइंट वन वन मीटर। अगला प्रश्न को देखते हैं कि स्टंप की लंबाई, जो क्रिकेट में हम लोग खेलते हैं तो उसको जो स्टंप होता है तो उसकी लंबाई कितना होता है? लगभग तो बहत्तर सेंटीमीटर उसकी लंबाई होता है। प्रश्न नंबर आगे देखिए, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? सभी जानते हैं हॉकी है। अगला प्रश्न को देखिए, चलिए फ्रेंड्स तो प्रश्न नंबर अड़तीस को देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अड़तीस नंबर प्रश्न को देखें कि खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाले अर्जुन पुरस्कार अधिकतम कितने खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो देखिए अर्जुन पुरस्कार है जो अधिकतम पंद्रह खिलाड़ियों को दिया जाता है। आपको इससे संबंधित और प्रश्न पूछा जाता है कि अर्जुन पुरस्कार का प्रारंभ यानी आरंभ कब किया गया था? तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में अर्जुन पुरस्कार का आरंभ किया गया था। और प्रश्न पूछा जाएगा कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का आरंभ कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। आपका अर्जुन पुरस्कार में राशियों की राशि कितनी दी जाती है? तो पाँच लाख रुपये दी जाती है। जबकि आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है? तो साढ़े सात लाख रुपया दिया जाता है। तो इसे भी आप याद रखें। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि अर्जुन पुरस्कार अधिकतम पंद्रह खिलाड़ियों को दिया जाता है। उन्नीस सौ इकसठ में शुरू हुआ था अर्जुन पुरस्कार और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था।
अगला प्रश्न को देखिए, उनचालीस नंबर की युवा भारतीय स्टेडियम भारत में कहाँ है? तो देखिए कोलकाता में है, यह इंडोर स्टेडियम है, याद रखिएगा। युवा भारतीय स्टेडियम कहाँ है? तो कोलकाता में है। प्रश्न नंबर चालीस को देखें, प्रश्न नंबर चालीस आपका है कि रग्बी फुटबॉल में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो कितने होते हैं? पंद्रह खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में। चलिए इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, इसका जवाब हमें आप कॉमेंट करके बताइएगा। प्रश्न है आपका कि रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ठीक है, जिस तरह से भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी है, उसी तरह से रग, रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है हमें कमेंट करके बताइएगा। याद रखिएगा रग्बी फुटबॉल के एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है? पंद्रह। प्रश्न पूछा गया है रग्बी फुटबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है। फ्रेंड्स, तो एक घंटा के बाद मैं फिर अगले नए वीडियो के साथ आप, आपसे मिलते हैं। देखने के लिए thank you, धन्यवाद।